हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, स्वागत है आप सभी का SACHI KIRASoi में। आज मैं लेकर आई हूँ masala aloo की रेसिपी, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और चटपटी बनती है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दिखा दिया है, आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया टेक्सचर है इसका, सच में खाने में उतना ही स्वादिष्ट है ये। तो मेरी ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे तो कमेंट ज़रूर करें और वीडियो को फुल वॉच करें। तो फ्रेंड्स नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम देखते हैं masala aloo कैसे बनाते हैं। Masala aloo बनाने के लिए मैंने ले लिया है तीन आलू। तो आलू को मैंने बॉईल कर लिया है। तो इसका छिलका उतार लेते हैं इसी तरह, सारा छिलका उतार कर इसको हमें छोटे-छोटे पीसेस में हमें कट कर लेना है। तो आप चाहें तो इसको लंबे-लंबे स्लाइस में भी काट सकते हैं, आपको जो जैसे पसंद है आप वैसे काटें इसे। तो मैंने इसको ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काटा है। पहले इसको मैंने इसी तरह से काट लिया है। उसके बाद हम इसको ऐसे छोटे-छोटे पीस में काटेंगे। आप चाहें तो इसको ऐसे स्लाइस में लंबे काट कर ही इसको ऐसे बढ़िया बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दिखा दिया है। तो इसी तरह से हमने काट लिया है छोटे-छोटे पीसेस में। छोटा बड़ा आप अपने अकॉर्डिंग इसको काट कर ले सकते हैं। तो हमने आलू को अलग रख दिया है। अब ले लेते हैं यहाँ पर हम हरी धनिया। हरी धनिया का जो डंठल होता है थोड़ा सॉफ्ट होता है, उसको ले लेना है। हमने हरी मिर्च ली है और हमने अदरक ली है। इसी तरह छोटे-छोटे स्लाइस में अदरक को काट लिया है और हमने हरी मिर्च को भी ऐसे इसको काट कर और हमें इसको दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो सारी चीज़ें जो भी है, अदरक, हरी मिर्च और हरी धनिया,
तो इसी तरह हम डाल देंगे। और हम ले लेंगे थोड़ा सा लहसुन, लगभग तीन से चार कली ये लहसुन है, तो इसको भी डाल दिया है। और डालेंगे कुछ खड़े मसाले इसमें। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच सौंफ डाला है और हमने एक चम्मच ही यहाँ पर सूखी धनिया डाला है।
और हमने डाला है इसमें आठ से दस दाने ये काली मिर्च के। तो काली मिर्च ज़्यादा नहीं, थोड़ी ही डालनी है। और इसको हमें दरदरा पीस लेना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, ना ही हमें इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसको अब हम निकाल लेते हैं कटोरी में। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल भी पानी का यूज नहीं किया है, इसको ऐसे ही दरदरा पीसना है, सूखा ही, पानी नहीं डालना है इसमें। तो इसी तरह देख सकते हैं बिल्कुल ही दरदरा इसको पीसा है। अब हम रख देते हैं गैस पर फ्राई पैन और हम लगाते हैं इसमें पहले तड़का। तो सबसे पहले डालेंगे लगभग एक चम्मच हम यहाँ पर सरसों का तेल। तो बहुत ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत थोड़ा सा लगभग एक चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों का तेल डाला है। तो थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे इसमें लगभग आधा चम्मच जीरा। तो जीरे का ही तड़का लगाना है फ्रेंड्स इसमें। और हींग थोड़ी सी लगभग मैंने यहाँ पर दो पिंच हींग डाली है।
तो इसी तरह चलाते हुए थोड़ा सा जीरा चटक जाए, हल्का सा ब्राउन हो जाए, उसके बाद हमने जो मसाला दरदरा पीसा था उसको डाल देंगे इसमें। तो ये हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब हम डाल देते हैं मसाले जो हमने दरदरा पीसा हुआ था। तो इसको हम लगभग एक मिनट तक इसी तरह चलाते हुए इसको भूनेंगे। इसी तरह चलाते हुए इसको थोड़ा हम पका लेते हैं। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें लगभग आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर को भी थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कभी भी आपको अगर चटपटा खाने का मन करे या आप कभी सफ़र में जा रहे हों तो ये masala aloo ज़रूर बनाएं। आप बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी बनती है ये रेसिपी। तो अब हम डाल देते हैं इसमें आलू। तो आलू को डालते हुए बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं ताकि आलू और मसाले बढ़िया मिक्स हो जाएं। तो मसाला बढ़िया मिक्स हो जाए आलू में। तो इसी तरह चलाते हुए बढ़िया से हमने मिक्स कर लिया है। और इसमें अभी थोड़े से मसाले हमने और डालने हैं। तो हमने डाला है लगभग एक चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो इसको भी हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले मैंने दिखाया था, मैंने हरी मिर्च भी इसमें डाला है तो और काली मिर्च भी डाला है, वो भी तीखी ही होती है। तो ये लाल मिर्च पाउडर तीखी वाली नहीं है, इसलिए मैंने इसमें एक चम्मच डाला है। तो इसमें डाल दिया है मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और सबसे मेन इसमें डालना है हमें आमचूर पाउडर। तो आमचूर पाउडर मैंने लगभग आधा चम्मच डाल दिया है इसमें। और हमने डाला है गरम मसाला, लगभग एक चम्मच हमने यहाँ पर गरम मसाला डाल दिया है। तो आमचूर पाउडर इसलिए डाला है कि मैंने इसमें टमाटर का बिल्कुल यूज नहीं किया है, टमाटर नहीं डाला है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर आमचूर पाउडर डाल दिया है। इससे बहुत ही बढ़िया चटपटा टेस्ट आएगा। और अब हम डाल देते हैं इसमें हरी धनिया। तो हरी धनिया डालकर इसको थोड़ा मिक्स कर देते हैं फिर से हम। तो यहाँ पर टेक्सचर देख सकते हैं फ्रेंड्स, जितना कि देखने में ही अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में टेस्टी भी है। तो आप भी ज़रूर बनाइए masala aloo की ये रेसिपी, बहुत ही कम मसाले में बहुत ही चटपटी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।